सरहदी जीले फिरोजपूर के सीविल अस्पटाल की बत्तर हालत का ये कोई ताचा मामला नहीं ही इससे पहले भी अस्पटाल अस्विधाओं को लेकर चर्चामी नहाँ चुका है बता दे पिछले लंबे समय से फिरोजपूर के इस सीविल अस्पतार के एमर्जनसी बोर में हार्ट को पंप करने वाला डीफ़डेटर मोनीटर इसी जी मशीन वेंटिलेटर मशीन ऑपरेशन सेटर लाइट एसी आधे कई अन्य अवर्शक चीज़े आज तक यहां उपलत नहीं तुबाई गई है इतना ही नहीं हाला तो यह है कि यहां रात के समय मरीजों को फस्टेट देने तक के लिए कोई नहीं होता यानी सीविल अस्पतार में जॉक्टरों और स्टाफ की भी कमी है और इस कमी से यह अस्पतार काफी समय से जूज़ा है यहां अस्पतार के एमर्जनसी के बाहर वाटर कुलर तो लगा है लेकिन वो केवल नाम मातर का है क्योंकि उसमें पानी ही नहीं है ये सीविल अस्पताल बनाया तो मरीजों की गुरूर के ले गया था लेकिन यहां मरीजों की देखरे को रूम की स्रक्षा से संबंदित पुधाओं की कमी है जिसके चलते यहां आने वाले मरीजों को काफी दिक्पतों का सामना करना पड़ता सीविल अस्पताल के एमर्जनसी वार में दाकिन मरीजों का कहना है कि एमर्जनसी में बहुत जर्मी होने के कारण उन्हें घर से ही पंक से लेकर आने पड़ते हैं और फिले का पानी भी उन्हें अस्पताल के बाहर से ही लाना पड़ता है एक तरफ मीजा के कैमरे सीविल अस्पताल के बत्तर हालत दिखा रहे थे तो वहीं दूसरी तरफ अस्पताल के समो परदीप अगरवाल सभी सुविधाय होने की बात कर रहे थे इतना ही नहीं थोड़ी देर बादी सीमो साहब एमर्जंसे की कम्यों को जल्स पुड़ा करने की बात करते हुए भी नज़राए पुलर सुप्लाई वास्ते आरडी आरो लगवाय है ति असी फेर भी इस दूमला इस ते गौर करके जो जो कमियों होने हैं असी जल्ब तो जल्ब करने कोशिश कराने हैं ति लुका रूप चंगी से इस उल्ता दे नालाल जो एमर्जंसे सर्वसी जितां पानी दी है बिज जल्ब तो जल्ब कोशिश करें इस तरह कोईगा लिए कुछ डॉक्टरां दी वाला ड्यूटी इत्य होंगी है ति इसाथे को लिए अमर्जंसी मेडिकल ऑस्तर है जिना दी पंजाब सकार जे होने हुक्मां दे बदली होई है उज्जे सबंद विच भी असी अपने जो तुसी कम्या दे बारे दसा है तुसी जल्ब तो जल्ब पूरा करके लोकानों दे भी सुल्ब का प्रवाइज करा है इन देश्पेस के लिए फिरोच पूल से रतलाव दूपो